नमस्कार किसान भाइयों, आप सभी का स्वागत है हमारे चैनल worlds green में। आज की इस वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूं कि कैसे जैविक विधि से आप सरसों की खेती की बुआई कर सकते हैं। सारी जानकारी आपको इस वीडियो में मिलने वाली है, तो वीडियो को एंड तक वॉच जरूर कीजिएगा। अगर चैनल पे आप नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा। तो सरसों की जैविक विधि से बुआई करने के आपको जो तरीका बताने वाला हूँ ये सबसे सिंपल है। इसमें आपको क्या करना है,
सरसों की खेती अच्छी पैदावार के लिए खेत को हमेशा ऐसे तैयार करना चाहिए। इसके लिए हमें शुरुआत में खेतों में मिट्टी पलटने वाले हलो, रोटावेटर, कल्टीवेटर से गहरी जुताई कर खेत को 10 दिन के लिए खुला छोड़ना है और खरपतवार को निकाल कर बाहर फेंक देना है, जिससे मिट्टी में धूप लगने से मिट्टी में मौजूद कीट, हानिकारक जीवाणु मर जाएं। उसके बाद खेत में आपको डालनी है पुरानी gobar ki khad. असिंचित क्षेत्रों में आपको ये डालनी है चार से पाँच टन प्रति हेक्टर और सिंचित क्षेत्रों में डालनी है आठ से दस टन प्रति हेक्टर डाल देनी है और डाल के फिर कल्टीवेटर के माध्यम से दो से तीन जुताई कर देनी है। और जुताई करने के पश्चात सुहागा लगाकर खेत को समतल करना अति आवश्यक है और फिर खेत में सिंचाई कर दें। सरसों की खेती के लिए खेती तैयारी करने के बाद सरसों के बीजों की बुआई करनी है, जिसके लिए खेत में पर्याप्त मात्रा में नमी होनी चाहिए। सरसों की बुआई के समय आपको एक बीघे के हिसाब से आपको जो लेना है खाद की मात्रा वो लेनी है। ह्यूमिक एसिड जो दानेदार आता है आपको लेना है दो किलोग्राम, कार्बनिक खाद जो आती है उसमें लेना है आपको पंद्रह किलोग्राम और बीज की जो मात्रा लेनी है आप कोई भी किस्म चूज़ कर सकते हैं, पीली सरसों या फिर आप Hybrid सरसों, उसके बीज की मात्रा लेनी है आपको ढाई सौ ग्राम। ह्यूमिक एसिड में सरसों की फसल में को फास्फोरस और पोटास की मात्रा मिल जाएगी और कार्बनिक खाद में आपको कैल्शियम, Sulphur, नाइट्रोजन आदि पोषक तत्वों की मात्रा भी मिल जाएगी। तो इन्हीं तत्वों से, तो इन दो खाद से आपको आपके सरसों के लिए जो पर्याप्त मात्रा में जो चार पोषक तत्वों की जरूरत होती है वो मिल जाएगी, फास्फोरस, पोटास, Sulphur और नाइट्रोजन। सभी को अच्छे से मिक्स करके आप अपने सरसों के खेत में बुआई कर दें। बुआई करने के बाद सुहागा लगा के आप खेत को समतल कर लें। सरसों की खेती बुआई करने के बाद बात आती है सरसों की फसल में निराई गुड़ाई कब करें। जब आप सरसों की बुआई कर दें उससे 25 दिन बाद आप एक बार खुरपी द्वारा निराई गुड़ाई ज़रूर करनी चाहिए। उसमें आपको कोई कीटनाशक नहीं डालना है, आपको सिर्फ हाथों से ही खुरपी के द्वारा अपनी निराई गुड़ाई कर देनी है। और निराई गुड़ाई करने के साथ जो अधिक मात्रा में आपके पौधे होंगे सरसों के वो आपको निकाल देने हैं। पौधे पर मिट्टी चढ़ा देना है जिससे पौधे गिरने की संभावना कम हो जाती है। निराई गुड़ाई करने के आठ दिन बाद लगभग तीस से पैंतीस दिन बाद आपको सरसों की पहली सिंचाई कर देनी है। सिंचाई करने के बाद आवश्यकता होने पर आपको दूसरी सिंचाई पचहत्तर से अस्सी दिन बाद करनी है। और ये याद रखें, फसल पर फूल आने के समय सिंचाई नहीं करनी है।
तो इस तरीके से आप सरसों की बुआई जैविक तरीके से कर सकते हैं और इससे अच्छी खासी पैदावार भी ले सकते हैं। तो किसान भाइयों, अगर आपको जानकारी अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक ज़रूर कीजिएगा। चैनल पे नए हैं चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लीजिएगा और वीडियो को शेयर करना ना भूलिएगा। धन्यवाद।